मेरे प्यारे भाई और बहनों, आप सबको मेरा हार्दिक प्रणाम। आज सुबह जब मेरी आंख खुली तो मैंने अपने भीतर ये शब्द सुने, बहुत जन्म बिछड़े थे माधव, एहु जन्म तुम्हारे लेखे। बहुत जन्म बिछड़े थे माधव, एहु जन्म तुम्हारे लेखे। धन्य है वह इंसान जिसके दिल के गहराई से ये पुकार उठती है, हे मेरे प्रियतम, हे मेरे प्रभु, मैंने कितने सारे जन्म आपसे बिछड़ कर गुजारे हैं, अब यह जन्म तुम्हारे लिए है। मैं अपना ये जीवन पूर्ण रूप से आपके चरणों में अर्पण करता हूँ, आपके चरणों में अर्पण कर रही हूँ। बहुत जन्म बिछड़े थे माधव, ये जन्म तुम्हारे लेखे। मेरे प्यारे भाई और बहनों, एक एक मनुष्य के भीतर, केवल मनुष्य की क्या, एक एक जीव के भीतर जो चींटी जमीन पर चल रही है, मच्छर जो हवा में उड़ रहे हैं, पंछी जो वृक्ष पर चहक रहे हैं, एक एक के दिल में सुख पाने की चाह है। एक एक जीव सुखी होना चाहता है। यदि आप किसी से भी पूछें, what is the deepest aspiration of your heart, अर्थात तुम्हारे दिल में सबसे गहरी प्यास क्या है, तो वह आपसे कहेगा, मैं सुखी होना चाहता हूँ, मुझे सच्चा सुख चाहिए। मेरे प्रियजनों, ये सारा संसार सुख की तलाश में भटक रहा है, किंतु अफसोस हमने, हम में से कई लोग जानते ही नहीं कि सच्चा सुख हमें कैसे मिल सकता है। हम हैं कि सारा समय बाह्य बातों में भटकते रहते हैं। हम में से कई लोग सोचते हैं कि जब हमें खूब सारा धन मिलेगा तो हम सुखी हो जाएंगे। When we shall become masters of enormous wealth, जब हम लखपति या करोड़पति बन जाएंगे हमें सच्चा सुख मिल जाएगा। उसके बाद हम लखपति तो बन जाते हैं, करोड़पति भी बन जाते हैं, पर देखते हैं कि इतनी दौलत मिल जाने के बाद भी हमें सुख तो मिला ही नहीं।
उल्टा हम करोड़पति बनने से पहले अधिक सुखी थे। एक करोड़पति व्यक्ति है, उसके पास करोड़ों पाउंड्स हैं। मैं रुपयों की बात नहीं कर रहा। अब वह लंदन में रहता है। He is a master of millions of pounds sterling. आजकल एक पाउंड की कीमत सत्तर रुपए है। यदि किसी के पास एक करोड़ पाउंड्स हो तो यहाँ के हिसाब से उस व्यक्ति के पास सत्तर करोड़ रुपए होंगे। उसके पास तो करोड़ों पाउंड्स हैं। उसने मुझे एक पत्र लिखा। जानते हैं पत्र में उसने क्या लिखा? उसने लिखा, मेरे पास वह सब कुछ है जो संसार दे सकता है। मेरे पास संसार की सारी धन दौलत, ऐशो आराम की सारी चीज़ें हैं। मेरे एक इशारे से कई लोग मेरे सामने हाजिर हो जाते हैं। मेरे पास सब कुछ है, फिर भी मैं आपसे सच कह रहा हूँ कि ऐसा कोई दिन नहीं है जब मेरे भीतर आत्महत्या करने का विचार नहीं उठता। मेरे प्यारे भाई और बहनों, आत्महत्या का विचार तो उसी के दिल में उठता है जो दुखी होता है। धन दौलत में सुख नहीं है। कुछ लोग सोचते हैं ऐशो आराम से उन्हें सुख मिल सकता है। मेरे प्रियजनों, अक्सर मुझे एक व्यक्ति मिलता था, मैं उससे पूछता, तुम कैसे हो? हर बार वह मुझसे कहता, जब मेरा एक बड़ा आलीशान बंगला होगा तब मैं सुखी हो जाऊंगा। अच्छा सा बंगला किसी सुंदर पहाड़ी के ढलान पर हो। आगे वह कहता था, मैं यह बात अपने लिए नहीं कह रहा, पर ऐसे सुंदर से बंगले में मैं अपनी माँ को रखना चाहता हूँ ताकि वह वहाँ सुख सुख से रहे। रहना स्वयं चा, चाहता था, पर दोष बेचारी माँ पर मर दिया। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, भगवान के कृपा से उसने बंगला बनवाया। उसके बाद वह मुझे मिला और कहने लगा, मुझे लगता है मैं पहले से अधिक दुखी हो गया हूँ। जब छोटे घर में रहता था तो खुश था। मेरे प्रियजनों, सुख इन सांसारिक बातों में नहीं है। इंसान बेचारा इन्हें पाने के लिए सारा समय भटकता रहता है। इंसान सारा समय सुख की तलाश में बाहर भटक रहा है, पर वास्तव में सुख तो उसके भीतर ही छिपा हुआ है। हम में से एक एक के भीतर सच्चा सुख छिपा हुआ है।
जैसे हिरन होता है, उसकी नाभि में कस्तूरी होती है, उसे इस कस्तूरी की सुगंध आती है। हिरन बेचारा सोचता है कस्तूरी की सुगंध कहाँ से आ रही है। उसके लिए वह यहाँ से वहाँ भागता रहता है। हिरन पशुओं में सबसे तेज भागने वाला प्राणी है। यदि पशुओं की ओलंपिक्स हो तो उस दौड़ के खेल में चीता नहीं जीतेगा, ना ही बंदर जीत पाएगा, हाँ पर हिरन जीत पाएगा, क्योंकि हिरन बहुत तेज भागता है। वहाँ वह यहाँ से वहाँ भागता है यह देखने के लिए कि आखिर सुगंध आ कहाँ से रही है, पर सुगंध तो उसके नाभि में ही रहती है। ठीक इसी प्रकार हम में से एक एक के भीतर सुख का खजाना छिपा हुआ है, किंतु हम उसे पाने के लिए भटकते फिरते हैं। इस तरह भटकते भटकते हमने कई जन्म गुजार दिए हैं। उपनिषद में ऋषि कहते हैं, God pierced the body of man with holes, but those holes are looking outwards. Man needs to turn inwards. अर्थात जब ईश्वर ने मनुष्य के शरीर की रचना की तो उसमें छेद कर दिए। एक एक मनुष्य के शरीर में नव छेद है, इसलिए मनुष्य के देह को उपनिषद में नव द्वारे नगर कहा गया है। ये नव द्वार कौन से हैं? ये नव द्वार हैं हमारे दो आंखें। देखिए हमारे आंखें, हमारी आंखें कहाँ कहाँ नहीं भटकती। आप यहाँ सत्संग में बैठे हैं, अब अगर रास्ते से कोई बैंड गुजरे तो कुछ लोग उठकर उसे देखने बाहर चले जाएंगे। हमारी आंखें सारा समय बाहर देखती हैं। सत्संग में बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो आंखें बंद करके बैठते हैं और ध्यान से सुनते हैं। उसके बाद दो द्वार हैं हमारे कान। यदि कानों में कोई आवाज़ पड़ गई तो मेरी तौबा, वे तुरंत खड़े हो जाते हैं। विशेष रूप से अगर किसी ने आपका नाम लिया और आवाज़ कानों में पड़ गई तो बस वे जानने के लिए उत्सुक उत्सुक हो जाएंगे कि हमारे बारे में क्या बात हो रही है। हमारे कान भी भटकते रहते हैं। अच्छा, उससे भी बढ़कर है हमारी जुबान, जो सबसे ज़्यादा भटकती है। जिसका अपनी जुबान पर संयम है वह बेशक सुखी है। Of the spoken word we become slaves, of unspoken words we are masters. हमने चुप रहना नहीं सीखा, जो मुंह में आया वो बोल देते हैं। उसके बाद दो द्वार हैं हमारी नासिकाएं, ये कुल मिलाकर सात द्वार हो गए। बाकी के दो द्वार हैं the organ of generation and the organ of evacuation. ये सारे छेद मनुष्य को बाहर भटकाते हैं। धन्य है वह इंसान जो अपने भीतर जाता है। सभी संतों की यही एक शिक्षा है, मेरे प्यारे, भीतर जाओ, भीतर जाओ। Turn within, turn within, within you is everything that you are seeking. हमें दूर दूर किसी तीर्थ स्थान पर नहीं जाना है, हमारे भीतर ही सब कुछ मौजूद है। इस शरीर को ऋषियों ने कहा है शरीरम ब्रह्म मंदिरम। The body is a temple of God. एक एक मंदिर में आप दो बातें अवश्य देखेंगे। पहली बात, हर मंदिर में ज्योति जलती रहती है, और दूसरी बात, हर मंदिर में घंटे जरूर होती है। <clears throat> जब लोग मंदिर जाते हैं तो घंटा बजाते हैं। हर एक मंदिर में घंटा और ज्योति, ये दो बातें अवश्य दिखाई देंगे। इस शरीर रूपी मंदिर में भी ये दो बातें मौजूद हैं। इस शरीर में भी ज्योति है, दिव्य ज्योति, जो सारा समय जलती रहती है। The light that is inextinguishable, the light that can never be extinguished. चाहे कितनी भी आंधी चले, चाहे कितनी भी तूफान आ जाएं, यह ज्योति कभी नहीं बुझती। इस ज्योति का आपको दर्शन करना है। इस शरीर में एक घंटा भी है जो सारा समय बज रहा है। इस घंटे को संतों ने अपनी पवित्र वाणी में अनहद शब्द कहा है। यह अनहद शब्द हम में से एक एक के भीतर चौबीसों घंटे बजता रहता है, पर हम इस अनहद शब्द को सुन नहीं पाते। सुनता नहीं धुन की खबर, अनहद का बाजा बाजता।
सुनता नहीं धुन की खबर, सुनता नहीं धुन की खबर, अनहद का बाजा बाजता। सुनता नहीं धुन की खबर, अनहद का बाजा बाजता, अनहद का बाजा बाजता।
मेरे प्यारे भाई और बहनों, हम इतने शोरगुल में रहते हैं कि उस अनहद शब्द को सुन ही नहीं पाते। फिर एक दिन अचानक हमारे भीतर सजगता आ जाती है और हम भगवान को पुकार उठते हैं, बहुत जन्म बिछड़े थे माधव, ए जन्म तुम्हारे लेखे। हमारा यह जन्म तो काफी गुजर चुका है, पता नहीं हम अब, अब और कितनी घड़ियां यहाँ होंगे, या फिर पता नहीं हम कितने घंटे यहाँ होंगे, या पता नहीं कितने दिन हम यहाँ होंगे, या पता नहीं कितने सप्ताह हम यहाँ होंगे, या पता नहीं यहाँ हम कितने महीनों तक होंगे, या पता नहीं कितने साल हम यहाँ होंगे। इसका हमें कुछ पता नहीं है। पर हम भगवान से कहें कि बाकी जो दिन हमारे जीवन के शेष बचे हैं वे हम तुम्हें अर्पण कर देते हैं, तुम्हारे लेखे, तुम्हारे लेखे। अब बाकी अन्य बातों में हम अपने जीवन के दिन व्यर्थ नहीं गंवाएंगे। पता नहीं किस भाग्य से हमें यह मानव देही मिली है, बस मिल गई है, पर हमें इसकी कदर नहीं है, कदर नहीं है। यदि एक बार हम इसका मूल्य जान ले तो फिर बाकी के सारे काम काज छोड़कर we will press all our energies and use all our time. हम अपनी सारी शक्ति, अपना सारा समय प्रभु के ध्यान में लगा देंगे। बहुत जन्म बिछड़े थे माधव, ए जन्म तुम्हारे लेखे। हे भगवान, मेरा यह जन्म अब तुम्हारे चरणों में अर्पण है, मुझे अब और कुछ नहीं चाहिए, सब कुछ है तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए। मैं जब भी सोचूंगा तो तुम्हारे बारे में ही सोचूंगा, जो भी काम करूंगा तुम्हारे लिए ही करूंगा। मेरे प्यारे भाई और बहनों, आपने कभी सोचा है कि हमारे भीतर कितने सारे विचार उठते हैं? कभी आपने इन विचारों को प्रभु की ओर मोड़ा है? हम परमात्मा को याद ही नहीं करते, हम बार-बार उन्हें भुला देते हैं। हम सुबह जब उठते हैं ईश्वर को याद करते हैं। अपने घर में एक छोटा सा कोना है, वहाँ भगवान की तस्वीर रखी है, फिर सुबह वहाँ जाकर थोड़ी देर पूजा अर्चना करते हैं। हमारा मुंह कुछ बड़बड़ाता है रहता है, किंतु मन पता नहीं कहाँ कहाँ भटकता रहता है। बस उसके बाद सोचते हैं ईश्वर को याद करने की ड्यूटी पूरी हो गई, फिर अपने कामकाज में लग जाते हैं और ईश्वर को भूल जाते हैं। बस यही कारण है कि हम दुखी रहते हैं। जब हम भगवान को भूल जाते हैं तो हमारा मन भटकने लगता है और सारे दुख की जड़ है हमारे मन की भटकन। इसलिए हमें सच्चा सुख मिलता ही नहीं। बहुत जन्म बिछड़े थे माधव, ए जन्म तुम्हारे लेखे। मेरे प्यारे भाई और बहनों, ये शब्द संत रविदास जी की वाणी के हैं। वे जाति से चमार थे, एक मोची थे, पर उनके चरणों में राजा, महाराजा, रानियां तथा महारानियां शीश झुकाती थी। जैसे हमारी संत मीराबाई, Sadhu Vaswani Mission के स्कूल्स और कॉलेज पर जिनका नाम रखा गया है। जब गुरुदेव Sadhu Vaswani जी ने शिक्षा का कार्य आरंभ किया तो उन्होंने कहा, हम ये सारा कार्य संत मीराबाई के चरणों में अर्पण करेंगे, <clears throat> क्योंकि गुरुदेव बालिकाओं की शिक्षा पर जोर देना चाहते थे। An education which may awaken the womanhood of India. इसलिए उन्होंने कहा, हमें बालिकाओं के आगे मीराबाई के आदर्श रखने चाहिए। मीराबाई तो कृष्ण प्रेम की दीवानी थी, उनके दिल से तो बस यही पुकार उठती थी, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरा न कोई, जिसके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई।
आ, आ, मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरो न कोई। मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरो न कोई। जाके सर मोर मुकुट मेरो पति सोई। मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरो न कोई। मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरो न कोई। कोई कहे कारो कोई कहे गोरो, कोई कहे कारो कोई कहे गोरो, लियो है अखियाँ खोल। कोई कहे हल्को कोई कहे भारो, कोई कहे हल्को कोई कहे भारो, लियो है तराजू तोल। मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरो न कोई। मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरो न कोई। कोई कहे छाने कोई कहे छवने, कोई कहे छाने कोई कहे छवने, लियो है बजता ढोल। तन का गहना मैं सब कुछ दीना, तन का गहना सब कुछ दीना, लियो है बाजू बंद खोल। मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरो न कोई। मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरो न कोई। जाके सर मोर मुकुट मेरो पति सोई। मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरो न कोई। मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरो न कोई।
मेरे प्यारे भाई और बहनों, मीराबाई संत रविदास जी की शिष्या थी। एक दिन मीराबाई उनके पास जाती है और हाथ जोड़कर खड़ी हो जाती है। उस समय संत चमड़े को रंग लगा रहे थे। तब वे पूछते हैं, कौन है? मीराबाई कहती है, मैं मीरा। इस पर रविदास जी कहते हैं, मैं तो मीरा कौन और मीरा तो मैं कौन। मीराबाई असमंजस में पड़ जाती है। आगे संत कहते हैं, क्यों आई है? मीराबाई कहती है, प्रभु जी ज्ञान की तलाश में आई हूँ। तब रविदास जी कहते हैं, पगली है क्या? ज्ञान की तलाश में एक चमार के पास आई है, ज्ञान चाहिए तो जाओ तुलसीदास के पास। उन दिनों संत तुलसीदास बनारस में रहते थे। फिर अचानक संत रविदास अपनी आंख उठाकर देखते हैं, तभी उनके मुखारवंद से निकलता है, अरे तुम तो रंग गई हो। अरे चमड़े को रंग लगा रहे, रहे थे, जिससे रंग के छींटे मीराबाई की साड़ी पर जा लगे। इसलिए वे बोले, अरे तुम तो रंग गई हो। उनका इतना कहना कि मीराबाई की चेतन धारा ऊपर चढ़ जाती है, उन पर खुमार सा छा जाता है, वे उसी समय नाचने और गाने लगती हैं। आज बस इतना ही। इस महान संत रविदास के जीवन पर बाकी की चर्चा कल करेंगे। ओम शांति शांति शांति।